नमस्कार, मैं doctor Deepak Kumar, assistant professor, योग विभाग, Uttarakhand मुक्त विश्वविद्यालय Haldwani. जैसा कि आपको आज का जो टॉपिक है हमारा वो हठयोग के ऊपर है। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि हठ जो हठयोग है उसका सामान्य परिचय आपको बताया गया था। उसमें हठयोग का अर्थ, परिभाषाएं और हठयोग के जो ग्रंथ हैं उनके बारे में मैंने आपसे चर्चा की थी। आज का जो टॉपिक है वो हठयोग साधना हेतु जो स्थान है, स्थान की क्या विशेषताएं होती हैं और मठ के क्या लक्षण होते हैं, इन पर चर्चा करेंगे। और जैसा कि ये हठयोग जो ग्रंथ है वो हमारे सभी विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे वो डिप्लोमा कर रहे हों, चाहे वो सर्टिफिकेट का कोर्स कर रहे हों, चाहे वो बीए कर रहे हों, चाहे वो मास्टर कर रहे हों। तो हठयोग एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है हमारा, जो हठयोग का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, जिसमें बहुत सारे ग्रंथ हैं हठयोग के, अलग-अलग साधना पद्धतियाँ उसमें वर्णित की गई हैं। तो हठयोग भी एक साधना पद्धति है। तो उसी में ये जो है कि जो हठ योग का जो अभ्यासी साधक है उसके लिए स्थान कैसा होना चाहिए, क्या उसकी विशेषताएं हैं स्थान की, क्या मठ है, मठ के क्या लक्षण होते हैं, तो उसी के ऊपर हम चर्चा करेंगे। जैसा कि मैंने बताया कि पिछले जो पिछला जो व्याख्यान था उसमें हमने बताया था कि हठयोग की अर्थ परिभाषा, तो एक सामान्य परिचय हठ प्रदीपिका का दिया था उसमें। तो हठ प्रदीपिका का सामान्य परिचय उसमें हमने दिया था। तो एक नॉर्मल हमने बताया था कि उसमें हठ प्रदीपिका किसके द्वारा कृत है, वो स्वात्मा राम जी द्वारा कृत है। यह ग्रंथ लगभग पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास का माना जाता है। इसमें चार अध्याय हैं और अध्यायों को उपदेश के नाम से जाना जाता है। तो ये भी कई एक बार क्वेश्चन बन जाता है, जैसे आके आप यूजीसी नेट की परीक्षा दे रहे हो या आप किसी पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो योग से संबंधित, तो ये छोटे-छोटे क्वेश्चन भी कभी-कभी आ जाते हैं कि अध्याय को किस नाम से जाना जाता है और प्रथम अध्याय को किस नाम से जाना जाता है, उसमें कितने श्लोकों का वर्णन है, इस टाइप से ये क्वेश्चन बनते हैं। तो हठ प्रदीपिका जो हठयोग का एक ग्रंथ है उसमें आप देखेंगे जो चार अध्याय में वो विभक्त है, तो चार अध्यायों को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे प्रथम अध्याय है उसको आसन के नाम से जाना जाता है, जिसमें 67 श्लोकों का वर्णन है। द्वितीय उपदेश को कुंभक के नाम से जाना जाता है, जिसमें 78 श्लोकों का वर्णन आता है। तृतीय जो उपदेश है उसे मुद्राबंध के नाम से जाना जाता है, जिसे जिसमें लगभग 126 श्लोकों का वर्णन आता है। चतुर्थ उपदेश जो है उसे नादानुसंधान कहा जाता है, उसमें 114 श्लोकों का वर्णन आता है। इस प्रकार से एक सामान्य परिचय इसका कि हठ प्रदीपिका किसके द्वारा लिखा गया, कितने अध्याय या उपदेश हैं और हठयोग का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। ये सभी एक महत्वपूर्ण ग्रंथ के रूप में ये क्वेश्चन आते हैं कि ये ग्रंथ किस रूप में महत्वपूर्ण है। हठयोग का ग्रंथ है, स्वात्मा राम जी ने लिखा है। तो एक तो परीक्षा की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है और दूसरा कि अगर आप यूजीसी कोई कंपटीशन की तैयारी करते हैं, पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम की, यूजीसी नेट की तैयारी करते हैं, उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। तो प्रथम जो उपदेश है वो आसन के नाम से जाना जाता है। स्वात्मा राम जी ने यहाँ पर जो हठ प्रदीपिका का जो शुभारंभ किया है वो जो हठयोग के आदि वक्ता हैं, आदि शिव को माना जाता है, उन्हीं को प्रणाम कर या नमस्कार कर उनको यह ग्रंथ आरंभ किया है। और स्वात्मा राम जी ने बताया है कि जो योग हठयोग जो विद्या है, साधना मार्ग है हठयोग का, ये केवल राजयोग की प्राप्ति के लिए है। और राजयोग अर्थात उस राजयोग को समाधि के नाम से भी जाना था जा, जाना जाता है। तो उनका तात्पर्य है कि जो हठयोग विद्या है उसको राजयोग की प्राप्ति के लिए माना गया है, एक साधन माना गया है हठयोग को। तो स्वात्मा राम जी कहते हैं कि जो उनके जो गुरु रहे हैं, गुरु मत्स्येंद्रनाथ, गुरु गोरक्षनाथ आदि, इन गुरुओं की कृपा से ही उन्होंने हठयोग विद्या को जाना और उसी को ही आगे हठ प्रदीपिका के नाम से प्रचलित हुआ। तो उन्होंने इसमें कुछ चीज़ें बताई कि दो चीज़ें बताई कि एक तो साधक के लिए हठयोग का क्या महत्व है, दूसरा कि जो दुखी व्यक्ति हैं, पीड़ित व्यक्ति हैं, उनके लिए हठयोग का क्या महत्व है। तो उन्होंने बताया कि जो सभी प्रकार के दुखी, जो पीड़ित व्यक्ति हैं, पीड़ित जन हैं, उनके लिए जो हठयोग है वो एक आश्रय मठ है। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि हठयोग के साधनों का वो अभ्यास करे, चाहे वो आसन का हो, कुंभक का हो, मुद्राबंध का हो या नादानुसंधान का हो, इसका वो अभ्यास करे तो उसके आश्रय में आए तो वो रोग से मुक्त हो सकता है जो साधक के साधना कर रहा है। दूसरा कि जो सभी प्रकार के जो योगी साधक है, तो साधना की दृष्टि से इसका अभ्यास करेंगे, उनके लिए एक आधारभूत कच्छप के समान, कच्छप के समान इसको माना है, इसको आधारभूत एक कच्छप माना है कि इनके साधनों का वो विधि पूर्वक निरंतर अभ्यास करे तो उस राज्यों की वो प्राप्ति कर सकता है। और यहाँ पर ये भी उन्होंने बताया कि जो हठ योग जो साधना पद्धति है, ये सिद्धि प्राप्त होती है इसे, तो इसे अति गोपनीय रखनी चाहिए, इस विद्या को गोपनीय रखना चाहिए। अगर गोपनीय रखा तो ये शक्तिशाली रहेगी, अगर इसको आपने प्रकट कर दिया तो ये शक्तिहीन हो जाती है। इसलिए इसे गोपनीय तरीके से इस हठ विद्या का अभ्यास करना चाहिए साधक को। और फिर आगे उन्होंने बताया कि स्थान की विशेषता, जो साधना हठयोग की साधना करेगा साधक, उसके लिए स्थान कैसा होना चाहिए कि जहाँ पर वो साधना कर सके। नंबर पहले उन्होंने सबसे पहले उन्होंने कहा कि सुराज्य होना चाहिए, एक अच्छा राज्य होना चाहिए, अच्छा स्थान होना चाहिए जहाँ पर आप साधना करेंगे। साधना के लिए जो स्थान आप चयन करेंगे, साधना का जो साधक साधना का चयन करने करेगा वो तो सबसे पहले सुराज्य होना चाहिए, एक अच्छा राज्य होना चाहिए, एक अच्छा स्थान होना चाहिए। दूसरा कि बोलिया कि वहाँ के धार्मिक स्थान होना चाहिए, मतलब वहाँ पर जो व्यक्ति हैं धार्मिक प्रवृत्ति की होने चाहिए, मानसिक जो प्रवृत्ति है उनकी धार्मिक होनी चाहिए, उस स्थान पर आप साधना करेंगे। दूसरा, फिर तीसरा उन्होंने बताया कि सुभिक्षुक होना चाहिए, मतलब जहाँ आप भिक्षा मांग के अपना रहन सहन, अपना जो दिनचर्या है उसको भिक्षा मांग कर आप पूर्ण कर लें, जो आपकी शारीरिक गतिविधि के लिए महत्वपूर्ण होती है, जैसे भोजन की व्यवस्था हो जाए आपके और आपकी पानी की व्यवस्था हो जाए, इस टाइप से जो आपको भिक्षा मांगे आसानी से प्राप्त हो जाए। उपद्रवों से रहित स्थान होना चाहिए, जहाँ उपद्रव ना हो। उपद्रव ना हो मतलब वहाँ लड़ाई झगड़े ना हो और किसी की हिंसा ना करते हो, और ऐसा स्थान आप चयन करें जहाँ की मानसिक शांति वाले व्यक्ति का आवाज ज़्यादा हो। और उन्होंने अगली चीज़ बताई कि जो आप जहाँ आप अपना स्थान चूज करेंगे, जहाँ आप अपना स्थान बनाएंगे, तो उस स्थान जहाँ आप साधना करेंगे उस स्थान से धनुष प्रमाण मतलब चार हाथ प्रमाण तक दूरी तक शिला, जिसको पत्थर कहते हैं, पत्थर कंकड़ पत्थर से युक्त से दूर हो, शिला शिला ना हो, अग्नि ना हो, आपके जो साधना स्थान जहाँ बनाएंगे वहाँ पर वहाँ पर उसके निकट अग्नि ना हो और जल ना हो। तो और ऐसा ही बताया कि एकांत में ऐसा स्थान बनाएं जहाँ आप हठयोग की साधना कर सकते हैं। तो इतनी चीजें उन्होंने बताई कि उसके स्थान की क्या विशेषता हो सकती है। अगला उन्होंने बताया कि हठयोग का जो साधना साधक है उसके लिए एक मठ बनाया जाता है। मठ मतलब वो कुटिया टाइप में जिसमें वो साधना करता है, तो वो कुटिया कैसी होनी चाहिए, उन्होंने उसका वर्णन किया कि जो हठयोग के जो साधक हैं वो साधक के लिए जो कुटिया बनाई जाती है उसकी कुछ लक्षण बताए कि उसमें क्या क्या लक्षण होने चाहिए। नंबर एक बताया कि अल्प द्वार होना चाहिए, कुटिया जो भी है वो कुटिया का जो द्वार होना वो अल्प होना चाहिए। और नंबर दूसरे ने बताया कि उसमें छिद्र या कोई बिल नहीं होना चाहिए, अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि इसमें कोई सांप कीड़े या बिच्छू प्रवेश ना कर पाए, उसमें कोई छिद्र या बिल नहीं होना चाहिए। और जो आसन जहां पर आप बनाएंगे, अगला तीसरा बताया भूमि ऊंची या नीची या विस्तृत नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा फैली हुई भी नहीं होनी चाहिए, ऊंची और नीची भी नहीं होनी चाहिए, जिसमें आप साधना करते समय जिस भी आसन में या जिस भी परिस्थिति में आप बैठेंगे उसमें आपको कोई परेशानी ना हो और अपनी साधना में कोई बाधा ना उत्पन्न हो। तो उसके लिए उन्होंने इसलिए कहा जो साधक है उसको लिए वो भूमि का ऐसा चयन करे जो ऊंची नीची ना हो, ज़्यादा ऊंची भी ना हो, नीची भी ना हो और ज़्यादा विस्तृत भी ना हो। फिर चौथे में बताया उन्होंने कि गोबर की मोटी परत से अच्छी तरह लिपा हुआ होना चाहिए, अर्थात कि जो कुटिया आपने बनाई है उस कुटिया को अंदर और बाहर दोनों तरफ से गोबर की गोबर से अच्छी तरह से मोटी मोटी परत से उसको लीप दें, मतलब उसको उसका आवरण बना दें। इसलिए क्योंकि दो चीज़ें होती, एक तो उसमें सांप कीड़े बिच्छू पर अंदर प्रवेश नहीं हो पाएंगे, छिद्र बंद हो जाएंगे। दूसरा कि जो गोबर होता है उसमें एक गंध उत्पन्न होती है, जिस गंध के कारण जो सांप कीड़े बिच्छू हैं वो उसके निकट नहीं आते हैं। तो इसलिए उन्होंने कहा कि गोबर की मोटी परत से अच्छी तरह लिपा होना चाहिए। पांचवा उन्होंने बताया कि स्वच्छ स्थान होना चाहिए, जो स्थान होना चाहिए वो अच्छा होना चाहिए, स्वच्छ होना चाहिए, हवादार होना चाहिए, ऐसे स्थान पर साधक को साधना करनी चाहिए। फिर बताया कि सभी प्रकार के जीव जंतुओं से रहित होना चाहिए, जो मतलब ऐसा कि नहीं आप जंगल में जाके बना दें और जिसमें कि आप जीव जंतु का भय बना रहेगा, आप साधना घर में भी बैठा रहेगा साधक तो एक भय बना रहेगा कि कोई जीव जंतु का खतरा तो नहीं है, कुछ इस टाइप के उसके मन में एक भय बना रहता है जो कि बाधा, उसकी जो साधना है उसमें बाधा उत्पन्न करेगा। उसके बाद बताया कि जो आपका मठ है, जो आपने मठ बनाया उसके बाहर क्या होना चाहिए, एक मंडप होनी चाहिए और एक वेदी होनी चाहिए, एक अच्छा कुआं उसके दूर में एक अच्छा कुआं होना चाहिए, मतलब जिससे आप अपना पानी पी सकें, और एक मंडप होना चाहिए उसमें वेदी हवन यज्ञ करने हेतु, हवन और यज्ञ करने हेतु मठ के बाहर एक मंडप होना चाहिए, वेदी होना चाहिए, एक अच्छा कुआं होना चाहिए। मतलब अंतिम उन्होंने बताया कि मठ के जो मठ आपने बनाया है वो चारों तरफ से दीवार से घिरा हुआ होना चाहिए ताकि कोई जीव जंतु कभी आ भी गया तो अंदर प्रवेश ना कर पाए। तो इस प्रकार से उन्होंने जो हठयोग साधक हैं साधक हैं उनके लिए स्थान की विशेषता बताई और मठ के लक्षण बताए कि क्या क्या लक्षण उनके मठ के होने चाहिए और स्थान की क्या क्या विशेषता होनी चाहिए, क्या स्थान कैसा होना चाहिए, मठ की क्या विशेषता है और मठ के क्या लक्षण है। इस प्रकार से उन्होंने हठयोग साधक के लिए मठ और स्थान की यहाँ पर वर्णन किया। तो अगले वाला जो व्याख्यान होगा उसमें हम पढ़ेंगे कि आगे जो अध्याय में आगे जो शुरू हुआ है, जैसे कि आसन है, प्राणायाम, कुंभक है, मुद्राबंध है, नादानुसंधान है, इसके बारे में अगले टॉपिक में अगले व्याख्यान में पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।